दोस्तों नमस्कार। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने गेहूं का आगामी टेंडर रद्द कर दिया है। अब अब ये 15 फरवरी को ई ऑक्शन होगा। पहले ही टेंडर में बाहरी समस्याओं की वजह से डिलीवरी और लॉजिस्टिक की समस्याएं हुई, जिससे अब FCI को ये कदम उठाना पड़ा। गौरतलब है, केंद्र सरकार ने खुले बाजारों में गेहूं की तेजी को रोकने के लिए कुल 25 लाख मैट्रिक टन गेहूं ओपन मार्केट में ओपन सेल मार्केट स्कीम के तहत बेचने का ऐलान किया था, जिससे गेहूं के दामों में तुरंत रोक लगी थी और भारी गिरावट भी दर्ज हुई थी, जिसका हमने अपडेट आपको पिछले एपिसोड में दिया था। जिसके अनुसार लेकिन पिछले बुधवार को पहला ई ऑक्शन हुआ था, उसमें भारी परेशानी FCI ने लॉजिस्टिक मामले को लेकर दूसरा टेंडर रद्द करने की घोषणा की है। अब ये सीधा 15 फरवरी को ही ऑक्शन आयोजित होगा। गौरतलब है कि यदि 15 फरवरी को ऑक्शन होगा तो बाजार में माल और व्यापारियों के पास माल फरवरी के अंतिम सप्ताह तक आएगा। इससे गेहूं के जो ज़बरदस्त गिरावट हुई थी उस पर अब एक प्रश्न चिन्ह लग गया है। यदि हम सूत्रों की माने तो पहले ऑक्शन के दौरान लगभग 9 लाख टन से ऊपर माल बिक जाने से उसकी सप्लाई का इशू, लॉजिस्टिक और इशू के कारण FCI को परेशानियां दर्ज हो रही हैं। इन्होंने पर्याप्त तैयारी और लॉजिस्टिक का प्रबंध नहीं करने से ये समस्या सामने आ रही है। FCI द्वारा पहली और दूसरी फरवरी को आयोजित ऑक्शन में कुल 9 लाख टन से ऊपर की गेहूं की बिक्री हुई और कुल लगभग 1150 ऑक्शन करने वाले व्यापारियों ने हिस्सा लिया। सरकार को कुल 25 लाख टन में से 22 लाख टन माल का ऑफर किया गया था। इस टेंडर में ज़्यादातर जो बोलियां लगी वो उसमें सबसे अधिक 499 टन वाली थी, जबकि मीडियम साइज़ की बिड जो 500 से 1000 टन की थी उसके उसमें प्रति बिडर सरकार ने अधिक से अधिक 3000 टन की घोषणा की थी कि कोई भी एक बिडर 3000 टन से अधिक माल नहीं ले सकता। इसके अनुसार बिड में, में इसमें 27 खरीदारों ने हिस्सा लिया था, जो अब आगामी टेंडर में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। FCI का गेहूं पहले ऑक्शन में औसतन चौबीस सौ पचहत्तर रुपये यानी दो हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के भाव से गया था और FCI की मूल्य की दृष्टि से ये बाईस सौ नब्बे रुपये की पर, पर क्विंटल की बिक्री थी। केंद्र सरकार ने तीन लाख टन गेहूं में से ढाई लाख टन की बिक्री तेईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के भाव से की है, जो सिर्फ मैदा यानी उनतीस रुपये पचास पैसे प्रति किलो के भाव से बिक्री करे। इसे सरकारी एजेंसी को ही दिया गया था। इसमें FCI ने को पचास हज़ार टन, नाफेड को एक लाख टन और केंद्रीय भंडार को एक लाख टन का माल आवंटित यानी अलॉटमेंट किया गया था।
नाफेड द्वारा आठ राज्यों में राहत दर पर आटा की बिक्री की जाएगी और FCI का आगामी टेंडर आठ से दस फरवरी को आयोजित हुआ था होगा, परंतु अब यह रद्द कर सीधे पंद्रह फरवरी को आयोजित होगा। यानी जो टेंडर आठ से दस फरवरी को आयोजित होना था, अब ये सीधा पंद्रह फरवरी को ही आयोजित होगा। पहले टेंडर में कुछ टेक्निकल समस्या आने से मुश्किलात पैदा हुई और राजस्थान में तो दूसरे दिन ही ऑक्शन को परेशानियों में देखना पड़ा। तो दोस्तों, अब एक ये बड़ा प्रश्न है क्योंकि गेहूं की की ऑलरेडी ही जो सरकार का जो अलॉटमेंट है वो काफ़ी लेट हुआ है, क्योंकि अब पंद्रह बीस दिन के बाद गेहूं की नई फसल बाज़ारों में उपलब्ध होने लगेगी और मार्च महीने में ये पूरे बाज़ारों में उपलब्ध होगी। अब यदि अंतिम सप्ताह मार्च फरवरी के अंदर जब माल उपलब्ध होगा तब तक गेहूं की जो तेज़ी थमी थी उसके पर एक प्रश्न चिन्ह लग गया है। लेकिन ये तो तय है कि इस बार गेहूं की शानदार फसल आ रही है, जिसका पूर्वानुमान विश्लेषण हमने चार महीने पहले ही आपको दिया था कि इस बार शानदार फसल आने की उम्मीद है। दोस्तों, आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार आपने प्रवेश किया है तो यदि आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी अवश्य प्रेस करें। एक और महत्वपूर्ण सूचना, मेटल इंडस्ट्री का एसएमई प्लेटफॉर्म पर एक शानदार शेयर शेरा एनर्जी लिमिटेड जल्दी ही लिस्ट होने वाला है। सात से नौ फरवरी के बीच ये आईपीओ खुलेगा। इसमें यदि आप इंटरेस्ट हैं, आपको यदि आप मेटल इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, मेटल इंडस्ट्री की ग्रोथ में आपका विश्वास है, तो आप इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। शेरा शेरा एनर्जी लिमिटेड, जिसका आईपीओ सात से नौ फरवरी सन 2023 को एनएसई इमर्जिंग प्लेटफॉर्म पे खुलेगा। इस इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें 2000 शेयर्स का एक लॉट का एक लॉट होगा और इसका और इस शेयर का प्राइस बैंड जो होगा वो पचपन से सत्तावन रुपये प्रति शेयर होगा, जिसकी फेस वैल्यू होगी दस रुपये ईच। तो दस रुपये फेस वैल्यू का ये जो शेयर है शेरा एनर्जी लिमिटेड, पचपन से सत्तावन रुपये की इसकी बिड होगी और लॉट साइज होगा दो हज़ार इक्विटी शेयर्स का। इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। दोस्तों, शेरा एनर्जी की शेरा एनर्जी लिमिटेड की वेबसाइट पर जाकर आप कंपनी की प्रोफाइल भी चेक कर सकते हैं और इसका डिस्क्लेमर्स भी देख सकते हैं कि क्योंकि investment in stock market always subject to risk. Kindly go through their disclaimers also. All the very best.